नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक बार फिर से हमारे इस tech three sixty zone dot com YouTube channel पर स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कंस्ट्रेंट लेआउट की ग्रुप के बारे में। तो अगर आपने ConstraintLayout यूज़ कर रखा है अपने एप्लीकेशन पर, तो आपने कभी ना कभी ग्रुप तो क्या ही होगा अपने व्यूज़ को। तो इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि कैसे हम ग्रुप में SetOnClickListener लगवा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे आप अपने किसी भी ग्रुप के अंदर SetOnClickListener लगवा सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक फ्रेश प्रोजेक्ट बनाया है। देख सकते हैं यहाँ पे मेन एक्टिविटी मैंने ओपन कर रखा है और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डिज़ाइन भी किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इमेज व्यू है और टेक्स्ट व्यू है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ConstraintLayout का भी मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ConstraintLayout है और मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि अगर आप एंड्रॉइड स्टूडियो में है और काम कर रहे हैं तो आप भी ConstraintLayout का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि ये जो ConstraintLayout है काफ़ी पावरफुल लेआउट है और इसके मदद से आप काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं बिना दूसरे लेआउट का इस्तेमाल किए। जैसे कि अगर आप रिलेटिव लेआउट का इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी बार आपको रिलेटिव लेआउट का ही इस्तेमाल करना पड़ता है। में ConstraintLayout के अंदर ऐसा नहीं है, आपको सिर्फ एक ही लेआउट का यूज़ करना है और जितने भी आप व्यूज़ है वो आप एक ही लेआउट में ही मैनेज कर सकते हैं। आपको बार-बार अलग-अलग लेआउट की ज़रूरत नहीं है। ऐसे में क्या होगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो अच्छी तरीके से काम करेगा और एफिशिएंट भी होगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम ग्रुप में SetOnClickListener लगा सकते हैं। अगर आप ConstraintLayout का इस्तेमाल करते हैं और आपने ग्रुप किया है और आप चाहते हैं कि ग्रुप में SetOnClickListener लगाए और आपने लगवा भी लिया लेकिन वो काम नहीं करता है, मैं करके भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ही व्यू से, एक इमेज व्यू है और एक टेक्स्ट व्यू है। तो ग्रुप का मतलब आपको समझ में आ ही चुका होगा कि ग्रुप करना, व्यूज़ को ग्रुप करना। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों ही व्यूज़ को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा ऐड हेल्पर्स के अंदर और इसके अंदर आपको मिलेगा ग्रुप। तो अगर आप ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपके सामने ग्रुप करके एक ऑप्शन आ चुका है। और अगर मैं इसको स्प्लिट करूँगा और ग्रुप के अंदर जाऊँगा तो ज़्यादा कुछ नहीं है, ये जस्ट एक ग्रुप है और ये रैप कंटेंट है, रैप कंटेंट है। अगर मैं इसको मैच पेरेंट भी करूँगा तो आप देख पाएंगे कि ज़्यादा कुछ जो चेंज है वो आपको दिखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं सिर्फ ये मैच पेरेंट ही हुआ है, उसके अलावा और कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पे नहीं हुआ है। और इसके आप देख सकते हैं यहाँ पे कंस्ट्रेंट रेफरेंस आईडी करके आ रहा है, जहाँ पर हमें वो आईडीज़ मिल रहे हैं जो हमारे व्यू की आईडी है। तो हमने दो ही व्यू सिलेक्ट किए थे तो दोनों का ही ग्रुप बना है, तो इसीलिए दो ही यहाँ पे आईडी शो हो रहे हैं, एक ये वाला इमेज व्यू और दूसरा है टेक्स्ट व्यू। तो हमने यहाँ पे ग्रुप इस तरीके से बना लिया है, तो आप भी बनवा सकते हैं। तो अगर आपने काफ़ी सारे व्यूज़ ले लिए हैं और आप चाहते हैं कि उन सभी व्यूज़ के अंदर एक ही SetOnClickListener लगाए तो आप ग्रुप के जरिए कर सकते हैं, नहीं तो आपको हर एक व्यूज़ के अंदर SetOnClickListener लगाना होता है। तो इसी का ही सोल्यूशन है ग्रुप।
तो चलिए देखते हैं कि कैसे करना होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो आईडी है उसको याद कर लेंगे और इसमें हम क्या करेंगे, डायरेक्टली मेन एक्टिविटी में जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद हम डायरेक्टली ग्रुप के अंदर सेटOnClickListener लगवाते हैं। और क्योंकि मैंने व्यू बाइंडिंग एनेबल कर रखा है तो इसलिए मैं बाइंडिंग से जो ग्रुप है हमारा आईडी उसको मैं फाइंड कर लूँगा और उसके अंदर ही हम लगा देते हैं सेटOnClickListener और एक बार चेक कर लेते हैं कि वाकई में ये काम करता है या नहीं। जो न्यू यूज़र है उनको पता चल जाएगा। तो इस तरीके से मैंने इसमें सेटOnClickListener लगा दिया है और उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक टोस्ट शो करवा दूंगा ताकि हमें समझ में आ जाए कि ये जो क्लिक है ये काम कर रहा है या नहीं। और इसके अंदर मैं लिख, लिख देते हैं इट्स मी ग्रुप। तो चलिए ये हमारा जो सिंपल सेटOnClickListener है ये हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया है। तो चलिए अभी इसको रन करते हैं और देखते हैं कि हमें जो आउटपुट है वो कैसा मिलता है, ये काम करता है या नहीं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन लॉन्च हो चुका है और अभी मैं क्या करूँगा, इस ग्रुप पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं हमें कोई भी टोस्ट नहीं मिला है। अगर मैं इमेज में क्लिक करूँगा तो यहाँ पे भी हमें कोई भी टोस्ट नहीं मिला है। यानी कि अगर आप ऐसे setOnClickListener directly group पे लगा देंगे तो ये जो क्लिक लिसनर है या फिर जो भी आप काम करना चाहते हैं वो काम नहीं करेगा। तो उसी का ही सोल्यूशन हम आगे देखने वाले हैं कि कैसे हम उसमें सेटOnClickListener लगा सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली ये जो कोड है पूरा ही चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमें एक इंट लेना पड़ेगा एरे टाइप का। तो इस तरीके से आप ले सकते हैं और इसमें आप कोई भी नाम दे सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे लिख देते हैं ग्रुप और उसके बाद हमें क्या करना होगा, उस ग्रुप का जो आईडी है वो फाइंड करना पड़ेगा। तो बाइंडिंग की मदद से हम डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकते हैं। और उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ से जो रेफरेंस आईडी है वो गेट करना पड़ेगा। और ये जो रेफरेंस आईडी है कहाँ पर है ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्टोर है। तो यहाँ से क्या करेगा, ये जो गेट रेफरेंस आईडी, जितने भी रेफरेंस आईडी है उस ग्रुप में वो लेके आ जाएगा। और उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, हर एक रेफरेंस आईडी को लेना पड़ेगा इस रेफरेंस आईडी में से। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फॉर लूप का इस्तेमाल करेंगे और उसके अंदर हम लिखेंगे इंट आईडी, यहाँ पे आप कोई भी नाम दे सकती है। तो फिलहाल मैंने आईडी दे दिया है और ऊपर जो हमने नाम दिया था ग्रुप एरे टाइप का, तो उसका ही नाम यहाँ पे आपको लिख देना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। और उसके बाद आप इस तरीके से आप फॉर लूप को क्लोज कर दीजिएगा। तो ये हमारा जो फॉर लूप है बन के तैयार हो चुका है। और उसके बाद हमें क्या करना होगा, फाइंड व्यू बाय आईडी करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप डायरेक्टली एक्टिविटी के ऊपर फाइंड व्यू बाय आईडी ले सकते हैं। अगर आप फ्रेगमेंट इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले view dot find view by ID करना पड़ेगा, तभी जाके ये काम करेगा। और इसके अंदर आपको वो वाला आईडी पास कर देना है फॉर लूप का। तो इस तरीके से आईडी पास कर दीजिएगा और उसके बाद इसी आईडी में आप सेटOnClickListener लगवा सकते हैं। तो इस तरीके से मैं लिख देता हूँ सेटOnClickListener और न्यू सेटOnClickListener। तो इस तरीके से हमारा जो सेटOnClickListener है वो पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। तो चलिए अभी एक बार टोस्ट लगवाते हैं और देखते हैं कि ये अभी काम करता है या नहीं। मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ ये काम करेगा। वर्किंग लिख देते हैं, मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ। तो इस तरीके से मैंने लिख दिया है It's working. तो चलिए इसको भी एक बार रन करते हैं और आप देखते हैं कि क्या ये अभी काम कर देता है। तो ये हमारा जो ऐप है वो अभी इंस्टॉल हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं डिवाइस को ऑन कर लिया है और ये हमारा जो ऐप है अभी लॉन्च हो चुका है। तो चलिए अभी इस ग्रुप पे क्लिक करते हैं, यानी कि इस ग्रुप क्लिक पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया आप देख सकते हैं हमारा जो टोस्ट है वो आ चुका है। इमेज पे मैंने क्लिक किया, हमारा जो सेटOnClickListener है सही ढंग से काम कर रहा है। तो इस तरीके से आप ग्रुप में सेटOnClickListener लगा सकते हैं, चाहे वो ग्रुप के अंदर दो व्यूज़ हो या फिर उससे ज़्यादा व्यूज़ हो। आप इस तरीके से फॉर लूप की मदद से जो ग्रुप है उसमें सेटOnClickListener लगा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद थोड़ा कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और ऐसे और videos पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव या फिर कोई नया टॉपिक है या फिर आप चाहते हैं कि हम इसी टॉपिक के ऊपर videos बनाएं तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.